Hi friends, welcome to my channel Daddy's Kitchen. और आज की रेसिपी है dhaba style chicken curry. नाम सुनते ही आपने इस रेसिपी को अपने साथ रिलेट करना स्टार्ट किया होगा। मैंने खुद ने भी इस रेसिपी को बहुत बार अपने साथ रिलेट किया है। The reason is because कि हम जब भी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं वाया रोड, हम ढाबे पे जब भी रुकते हैं और अगर वो ढाबा नॉन वेजिटेरियन ढाबा है तो without even seeing the menu card हम इस रेसिपी को ऑर्डर कर देते हैं। यही खासियत है इस रेसिपी की, इसलिए मैंने सोचा कि मैं क्यों ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर ना करूं। So I thought let me share this recipe with you through my channel Daddy's Kitchen. और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो please subscribe to my channel and do not forget to click the bell icon. और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो please like, share and subscribe once again. तो देखिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने एक लिया मिक्सी जार, जिसमें मैं ऐड करूँगा handful of coriander leaf, साथ में मैं ऐड करूँगा 1 tablespoon of chopped garlic, 1 tablespoon of chopped ginger and 1 tablespoon of chopped green chillies. साथ में मैं ऐड करूँगा near about 3 to 4 tablespoon of water, salt which is as per taste. इसे मैं अच्छे से कवर करके इसका मैं पेस्ट बना लूँगा इस तरह से। पेस्ट बनाते समय अगर आपको पानी ऐड करना लगता है तो प्लीज़ आप पानी अपने हिसाब से ऐड कर लीजिए। पेस्ट बनाने के बाद मैंने यहाँ पे लिया एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल, जिसमें मैंने ऐड किया 1 kg of curry cut chicken. Chicken को ऐड करने के बाद मैंने इसमें ऐड किया ग्रीन पेस्ट, जिसे अभी हमने रेडी कर लिया था, और साथ में मैंने ऐड किया half teaspoon of turmeric powder. अब मैं इस चिकन को अच्छे से मिक्स करूंगा और इस मसाले को अच्छे से रब करूंगा चिकन के साथ, और इसे मैं रेस्ट करने रख दूंगा for near about 20 minute. While the chicken is resting for 20 minutes, मैं यहाँ पे लूँगा एक बड़ा सा पतीली। अगर आपके पास बड़ी कढ़ाई है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो, जिसमें मैंने ऐड किया already 4 tablespoon of oil. Oil जैसे ही गर्म हो चुका था तो मैंने ऐड किया एक मीडियम साइज़ दालचीनी, एक black cardamom, एक bay leaf, 2 green cardamom and few black pepper corns and clove. इसे भुनने के बाद जब इसका अरोमा ऑयल में अच्छे से सेट हो गया तो मैंने इसमें ऐड किया 2 चॉप किए हुए अनियंस। अनियंस को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से भून लेंगे for near about 4 to 5 minute, ताकि अनियन जो है वो अच्छे से ट्रांसलूसेंट हो जाए। जैसे ही आपको लगता है कि अनियंस अच्छे से ट्रांसलूसेंट हो गए हैं, it is the time to add टमाटर प्योरे। मैंने यहाँ पे 2 टमाटर लिए थे जिसे मैंने मिक्सी जार में ग्राइंड करके इसका प्योरे रेडी कर लिया था। टमाटर प्योरे ऐड करने के बाद मैंने ऐड किया सॉल्ट। सॉल्ट डालते समय आप ध्यान दीजिएगा। साथ में मैं ऐड करूँगा 1 tablespoon of coriander powder and half tablespoon of red chilli powder. अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हो तो यहाँ पे आप 1 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हो। इस मसालों को भून लूँगा मैं for near about 2 to 3 minute, ताकि इसका रॉनेस निकल जाए। और अब मैं इसमें ऐड करूँगा मैरिनेट किया हुआ चिकन।
Chicken को ऐड करने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले आप गैस का फ्लेम हाई कर दीजिए और इस हाई फ्लेम पे आप चिकन को भूनिए फॉर नियर अबाउट 10 मिनट्स। काफ़ी बार लोगों ने मुझे कहा है कि चिकन जूसी नहीं बनता है, तो चिकन को जूसी बनाना है तो आपको उसे हाई फ्लेम पे भूनना है फॉर नियर अबाउट 10 मिनट्स। जैसे कि आप देख रहे हो 10 मिनट हो चुके हैं, मैंने इस पतीली को कवर किया और इस लिड के ऊपर मैं पोर करूँगा एक ग्लास पानी। ये करने से होगा क्या कि मैं अब चिकन को कुक कर रहा हूँ ऑन स्लो हीट, तो मैं नहीं चाहूँगा कि चिकन नीचे से चिपके, इसके वजह से मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी ऐड किया। 15 मिनट हो चुके हैं, लो फ्लेम पे मैंने चिकन को कुक किया था without adding water and you can see that chicken is cooking well in its own juice. अब हम करेंगे क्या, अब मैं इसमें ऐड करूँगा वही पानी जो मैंने लीड के ऊपर पोर किया था। अब इस लीड को फिर से कवर करके फिर से एक गिलास पानी ऐड करूँगा और इसे मैं फिर से 15 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे कुक करूँगा। 15 मिनट हो चुके हैं and you can see that the chicken is cooking well and at the same time आप देख सकते हो it has leave lot of oil, that means इसकी तरी भी काफ़ी अच्छे से रेडी हो रही है। उस पानी को मैं फिर से इसमें ऐड कर दूंगा, मतलब मैंने यहाँ पे टोटल 2 ग्लास पानी ऐड कर दिया। इसे एक बार अच्छे से मिक्स करूँगा। अब मैं इस पतीली को कवर करके इसे फिर से मैं 10 मिनट के लिए लो हीट पे कुक करूँगा। 10 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो yummy delicious dhaba style chicken curry हमारा रेडी हो चुका है, जिसे आप गार्निश कीजिए कोरिएंडर लीव्स के साथ। और येस, अगर आपके पास लाइम जूस है तो आप इसमें हाफ लाइम जूस भी ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe to my channel and do not forget to leave your valuable comments.